Please subscribe and press bell icon for more videos.
Welcome viewers, आपका स्वागत है MyextraClass की इस नई वीडियो में। जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, हमारा एक क्वेश्चन है हमारे पास। अगर 11 किलो 320 ग्राम किसी चीज़ की वैल्यू का Price है ग्यारह सौ चालीस रुपया, तो एक किलो का कितना रुपीज़ Price होगा? ये हमारे क्वेश्चन भेजा है हमारे एक व्यूअर ने। आप अपने स्क्रीन के ऊपर जो देख सकते हैं, उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट है, उन्होंने कमेंट किया था। अगर किसी चीज़ 11 किलो 332 ग्राम है, 320 ग्राम है और उसका Price वो ग्यारह सौ चालीस रुपया पे कर रहे हैं, तो एक किलो का Price कितना होगा, वो इसमें कंफ्यूज थे। तो हमने उनकी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ये वीडियो बनाई है। आप अभी देखेंगे हम किस तरीके से इसको कैलकुलेट करेंगे। सिंपल फॉर्मूला बताऊंगा आपको। मान लीजिए एक किलो का Price आपने निकालना है, आपको टोटल जो चीज़ आपने खरीदी है उसका वजन पता है और आपका Price पता है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, एक किलो की निकालने के बजाय जहाँ पे अगर पीछे ग्राम में दिया है तो हम क्या करेंगे, उसको टोटल को ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। एक किलो में होते हैं हज़ार ग्राम, ठीक है। तो सिंपली हो गया ग्यारह किलो में हो गए ग्यारह हज़ार ग्राम, ठीक है, प्लस तीन सौ बीस, ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस ग्राम उसका टोटल Price हो गया। ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस ग्राम को वो कितने में खरीद रहा है, एक सौ चालीस रुपया में, ठीक है, एक सौ चालीस रुपया में उसको खरीद रहे हैं। तो अभी क्या करेंगे, अभी हम निकालेंगे पर ग्राम कितने रुपये में उनको मिल रहा है, ठीक है। तो पर ग्राम का Price निकाल रहे हैं हम यहाँ पे। तो पर ग्राम का Price निकालेगा, सिंपली क्या करेंगे हम, जितने रुपये में वो खरीद रहा है, जितने पैसे वो दे रहे हैं उनको ऊपर लिख लेंगे, डिवाइड कर देंगे जितने ग्राम है, ग्यारह तीन सौ बीस, तो वो पर ग्राम का Price आ जाएगा। अगर इसी तरीके से वो एक रुपये का पूछते भी एक रुपये में कितनी चीज़ आएगी, तो नीचे रुपये आ जाने थे, ऊपर वैल्यू आ जानी थी जितने ग्राम वो चीज़ है, ठीक है। तो सिंपल सा फार्मूला है, अगर वजन के हिसाब से करना है तो नीचे वजन आएगा, ऊपर पैसे आएंगे। अगर पैसों के हिसाब से करना है भाई कितने रुपये है, तो रुपये नीचे आएंगे, वजन ऊपर आएगा। ग्यारह तीन सौ बीस को भाग करना था ग्यारह चार सौ, ग्यारह सौ चालीस रुपये से, अभी हम ग्राम के हिसाब से निकाल रहे हैं तो पर ग्राम को ग्यारह सौ चालीस से भाग कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम अभी कैलकुलेटर से निकाल लेते हैं। तो अभी क्या करना है, ग्यारह सौ चालीस को ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस से भाग करना है, ग्यारह चालीस भाग कर देंगे इसको ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस से। तो सिंपली पर ग्राम का Price आ गया जीरो रुपया दस पैसा, जीरो पॉइंट सेवन तक जा रहा है। तो इसी तरीके से लिख लेंगे हम इसको, पर ग्राम का उसका आंसर आ गया ज़ीरो पॉइंट दस पैसा ज़ीरो सेवन तक लिख लेंगे, क्योंकि वो वहाँ तक जस्टिफाई हो जाएगा, उसके आगे फिर ज़ीरो आ रही है, ठीक है। पर दस पैसे भी लिख सक लिख सकते हैं, इतनी बड़ी कोई बात नहीं है, पर आपको बता रहा हूँ उसका दस पैसे उसकी वैल्यू बन गई, ठीक है। तो दस पैसा बन गया। अभी हम देखेंगे पर Gram का वजन आ गया, तो अभी क्या करेंगे हम, उसका पर Gram का आ गया तो पर Kg कैसे निकालेंगे? सिंपल सी बात है, एक किलो में कितने Gram होते हैं? हज़ार Gram. तो यहाँ हम क्या करेंगे, वन थाउजेंड को मल्टीप्लाई कर देंगे जितना पर Gram आया है, zero point one zero zero seven से, ठीक है। तो इसको देख लेंगे, एक हज़ार multiplied by zero point one zero zero seven, एक हज़ार Gram और पर Gram को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, एक हज़ार into point one zero zero seven, तो इसका Price आ गया सौ रुपया, सौ पॉइंट जीरो सात पैसे आ गए या सत्तर पैसे आ गए यहाँ पे। तो लिख लेंगे एक किलो का हो गया सौ पॉइंट सेवन, मतलब कि सौ रुपया सत्तर पैसे का वो वहाँ पे उसको मिलेगा एक किलो, ठीक है। एक किलो के लिए उसको कितना देना पड़ेगा, अभी आ गया वो जो हम चीज़ पहले निकाल रहे थे, एक किलो के लिए वो देगा सौ रुपया सत्तर पैसे, ठीक है। तो इसको हम वेरीफाई कैसे करेंगे अभी, मान लीजिए हमने भी एक किलो के इतना दिया, ठीक है, तो सिंपल सी बात है, उसको फिर मल्टीप्लाई कर देंगे, ग्यारह पॉइंट तीन सौ बीस मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको, जीरो हट जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड पॉइंट सेवन से, तो वो लगभग आ जाएगा ग्यारह सौ उनतालीस पॉइंट नाइन पॉइंट नाइन है, तो इसको राउंड ऑफ करके हम एक हज़ार एक सौ चालीस लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको वेरीफाई हो जाएगा कि अगर किसी चीज़ का हमें वैल्यू वजन में पता है भी इतना वजन है, इतने रुपए में मिल रही है, तो वो एक किलो कितने की बैठी, ठीक है। तो किराना स्टोर पे आप इस तरीके से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। पर Gram निकालना हो, ठीक है, पर Kg निकालना हो तो उसको Gram में कन्वर्ट कर लो, ठीक है, भाग कर दो ऐसे ऐसे। अगर वो Gram में नहीं है पीछे तो आप सीधा किलो की, जहाँ पे किलो के हिसाब से भाग कर देंगे, तो आपको Gram में कन्वर्ट नहीं करना, आपको सीधा किलो लिखना है। तो वहाँ पे हज़ार की जगह आप सीधा एक से गुना कर देंगे उसको। इतना फार्मूला है। अगर पीछे Gram नहीं है, पूरा किलो है, ठीक है, मान लीजिए आपको सात किलो होता तो यहाँ पे आपको सात को भाग कर देनी थी, एक हज़ार चालीस को सात से भाग कर देनी थी, तो आपको पर किलो का निकल आएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आप किसी भी क्वेश्चन को निकाल सकते हो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल लाइक जरूर करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जाते जाते बेल आइकन और सब्सक्राइब करके जाना हमारे चैनल को। किसी तरीके की क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। Thank you very much.